नमस्कार, मध्य प्रदेश के सभी अतिथि शिक्षकों का एक बार अपनी YouTube channel Bharat info YouTube channel में फिर से स्वागत है। हम आपको जहां से प्रोवाइड कराते हैं हर एग्जाम संबंधी जानकारी सबसे पहले और सटीक रूप से। दोस्तों आप यहां देख पाएंगे, यहां पे लिखा हुआ है साफ साफ डीडी स्टार की बड़ी खबर भोपाल से निकल के आ रही है कि अतिथि शिक्षकों को नहीं मिली राहत। किस तरीके से राहत की बात यहाँ पे की गई है, कहीं ना कहीं शिक्षक भर्ती वर्ग एक और वर्ग दो में कहा गया था कि इनको जो है पचहत्तर सॉरी ट्वेंटी फाइव आरक्षण दिया जाएगा, परसेंट पच्चीस परसेंट आरक्षण दिया जाएगा, उसमें भी राहत नहीं मिली। और इसके साथ ही साथ यहाँ कुछ और बातें लिखी गई हैं जो जानना जरूरी है। तो पहली बार यदि चैनल पे बने हुए हैं, पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अतिथि शिक्षक संबंधी जानकारी हम आपको सबसे पहले प्रोवाइड कराते हैं। तो देखिए, प्रदेश के स्कूलों में खाली पदों भरने के लिए पीईबी प्रिपरेशन एग्जामिनेशन द्वारा आयोजित कराई गई पात्रता परीक्षा परिणाम कभी भी आ सकता है, लेकिन इस परीक्षा को देने वाले अतिथि शिक्षकों का अनुभव लाभ देने के लिए अभी तक कोई नियम नहीं बनाया है, जिसके कारण सेकंड जो सैकड़ों अतिथि शिक्षक परेशान है। उनका आरोप है कि उन्हें दो सौ दिवस के कार्य का अनुभव रूप में आरोप जो है उनका में मिलने में 25 प्रतिशत आरक्षण का वंचित कर दिया गया है। इससे योग्य होते हुए भी उनकी नौकरी पर खतरा मंडरा रहा है। आगे देखते हैं, अतिथि शिक्षकों के अनुसार पीईबी ने माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए 28 दिसंबर को विज्ञापन निकाला था, जिसमें सभी अतिथि शिक्षकों को उनके अनुभव के आधार पर पच्चीस फीसदी आरक्षण देने की बात कही गई थी। इसके बाद बीईबी ने आनन फानन में आचार संहिता लगने के बाद संशोधित आदेश में पाँच अक्टूबर को निकाला, जिसमें चुनिंदा शिक्षकों को पच्चीस फीसदी आरक्षण का लाभ देने की बात कही गई। इस मामले में जब मैं जब वे पीईबी के अधिकारियों से मिले तो उन्होंने सभी को अनुभव के आधार पर पच्चीस फीसदी आरक्षण का लाभ देने की बात कही, लेकिन परीक्षा के बाद भी अपनी बात से मुकर गए और अब जिम्मेदार अधिकारी पीड़ितों के से मिलने में भी कतरा रहे हैं। और यह परीक्षा फरवरी और मार्च में आयोजित की गई थी। यह है पूरा मामला, नीचे पूरा मामला दिया गया है, तो समझेंगे मामला क्या है। अतिथि शिक्षकों के अनुसार शिक्षक भर्ती दो हज़ार अठारह के नियम ग्यारह चार ग्यारह सात खंड चार में अतिथि शिक्षकों को पच्चीस फीसदी आरक्षण का जिक्र है। यह लाभ शासकीय स्कूलों में तीन शैक्षणिक सत्र अर्थात दो सौ दिन के अध्यापन कार्य के लिए दिया जाता है। पीबी के विज्ञापन में अध्यापन जीरो दो के बिंदु क्रमांक दो दशमलव दो में न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता पूर्ण मांगी गई है, लेकिन बाद में पीबी के ने चालाकी से आचार संहिता लागू होने के बाद विज्ञापन जारी किया और वर्ग अध्याय एक के बिंदु क्रमांक सात दो में न्यूनतम <clears throat> शैक्षणिक योग्यता में छूट देकर अतिथि शिक्षकों से पूर्ण अनुभव मांग लिया, जिससे आवेदक भड़क गए और जब उन्होंने भेदभाव का आरोप लगाया तो अधिकारी उन्हें झूठ उन्हें झूठ दिलासा देकर शांत कर दिया। तो पूरी आश्वासन की बात करेंगे यहाँ पर, जैसा कि कहा गया है, नीचे देखेंगे जो ऊपर पॉइंट दिया हुआ है कि पाँच हज़ार छः सौ सत्तर पदों के लिए जारी हुआ था विज्ञापन और चौवन जो पैंतालीस हज़ार उम्मीदवारों ने किया था आवेदन और अठारह हज़ार आवेदक हो सकते हैं बाहर शिक्षक भर्ती वर्ग एक और वर्ग दो में अतिथि शिक्षक। आश्वासन के बाद दी परीक्षा। पंडित पीड़ित परीक्षार्थियों के अनुसार उन्होंने आचार संहिता के दौरान जारी किए गए संशोधित विज्ञापन का विरोध किया और अनुभव का लाभ मिलेगा, लेकिन परीक्षा के बाद भी अपनी वायदे से पलट गए। अब अधिकारी उसी समय स्थिति का स्पष्ट कर देते तो वे परीक्षा की जगह कोर्ट की शरण लेते। अपने को ठगा महसूस करने के अतिथि शिक्षक अब न्यायालय की शरण कर लेने का प्लान बना रहा है ताकि इस फर्जीवाड़े के खिलाफ सख्त कार्रवाई हो सके। बिना योग्यता के दिया मौका। सामान्य और दूसरे राज्यों के उन आवेदकों को इस पात्रता परीक्षा में मौका दिया है जिनकी शैक्षणिक योग्यता अधूरी है। इनकी डिग्रियां मई जून में पूरी होंगी, लेकिन हमें झूठा आश्वासन देकर बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा है। पहले आश्वासन दिया, अब अधिकारी मिलने की भी कतरा रहे सुबोध से परीक्षार्थी जो हैं।
कोई सुनवाई नहीं हो रही है। सभी अतिथि शिक्षकों ने 200 दिवस अर्थात तीन सत्रों का कार्य अनुभव पूर्ण कर लिया है, लेकिन अधिकारी इस अनुभव को नहीं छोड़ रहे हैं, जबकि दूसरे आवेदकों को शैक्षणिक योग्यता को पूरा करने का मौका दिया जा रहा है। हमारे साथ भेदभाव हो रहा है तो कोई सुनवाई नहीं हो रही थी। ममता दीक्षित परीक्षार्थी दोस्तों, तो ये एक बिंदु मुझे इस पूरे मैटर में, पूरे लेख में एक अच्छा लगा, जो यहाँ पे आप समझेंगे अधिकारियों की जगह किसकी शरण ले, कोर्ट की शरण ले, जिसमें इस प्रकार से जो फर्जीवाड़ा हुआ उसका विरोध किया जाए और साथ ही साथ शिक्षक भर्ती वर्ग एक और वर्ग दो में पच्चीस फ़ीसदी आरक्षण की बात कही जाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सपोर्ट में हैं तो लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो को। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।